Hello Dosto, Electrical Beast में फिर से आपका स्वागत है। ये जो आपके सामने है ये हाफ एचपी की Water Pump Motor है दोस्तों। इसमें प्रॉब्लम थी कि यहाँ से पानी चू रहा था, Water Seal के पास से ये पानी चू रहा था, तो कस्टमर ने इस Water Seal को भी चेंज करा दिया, फिर भी यहाँ से पानी चू रहा है। तो नया Water Seal लगने के बाद भी यहाँ से पानी चू रहा है दोस्तों। तो ये आज मेरे पास बनने के लिए आया है, मैं इस फॉल्ट को आज बनाऊंगा। इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए मोटर को खोलना पड़ेगा। और दोस्तों ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस वीडियो में आपको बहुत सारी नई चीजें जानने को मिलेंगे और सीखने को मिलेंगे, क्योंकि ये एक नया फॉल्ट है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों। इस वीडियो को मैं 400 लाइक का एम रखता हूँ, इस एम को जरूर से जरूर पूरा कराइए। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम इस मोटर को ओपन करने के लिए ये जो बैक साइड वाला 3 नट है इसको खोलेंगे, और इसके बाद से इसके पंप में भी 3 नट है, ये इसको जल्दी से खोल लेते हैं। तो सबसे पहले इधर वाला नट को खोलते हैं। ये मोटर की कॉयल है जो कि बिल्कुल ठीक नजर आ रहा है, बिल्कुल बढ़िया है। हालांकि मोटर चल रहा है, कॉयल में कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ये इसका रोटर है दोस्तों, ये जो घूम रहा है, और ये इसका इम्पेलर है। इसी का काम होता है पानी को ऊपर चढ़ाना। इस मोटर में पानी ऊपर न चढ़ने का भी प्रॉब्लम है, तो ये भी प्रॉब्लम Water Seal से ही होता है। जब Water Seal से यहाँ पानी लीकेज करता रहेगा, चूता रहेगा, तो ये प्रेशर इसका कम हो जाता है। तो इसके लिए Water Seal को पहले निकालना पड़ेगा दोस्तों, और Water Seal निकालने से पहले इस इम्पेलर को बाहर निकालना पड़ेगा, जब भी Water Seal निकलेगा। तो आइए इम्पेलर को बाहर निकालते हैं। दोस्तों ये इम्पेलर निकल चुका है। अगर आप इम्पेलर से होने वाले मोटर में प्रॉब्लम के बारे में जानना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन दबाकर देख सकते हैं दोस्तों, उसमें मैं पूरा डिटेल के साथ इम्पेलर को कैसे बदला जाता है और कब बदला जाता है, क्यों बदला जाता है, ये सारे चीज़ मैं डिटेल से समझाया हूँ। आप चाहें तो उस वीडियो को आई बटन दबाकर देख सकते हैं। तो अब इस कवर को निकालेंगे, इस बॉडी को निकालेंगे यहाँ से। इसके पहले जो इसमें Water Seal लगा हुआ है उसको निकालना है दोस्तों। तो Water Seal निकालने से पहले सबसे पहले इसके ऊपर एक लॉक लगा रहता है, उसको निकालना है। ये पेचकस के सहारे निकल जाता है, या फिर इसके लिए लॉक प्लायर भी आता है दोस्तों, उससे भी निकलता है ये। और दोस्तों इसको लॉक निकालने से पहले एक यहाँ पे लॉक लग रहता है, ये इसको निकालना जरूरी होता है, जो इम्पेलर लॉक है दोस्तों ये। अब Water Seal को निकालते हैं। Water Seal के ऊपर एक वाशर लगा हुआ है। तो दोस्तों ये इसका Water Seal है, इसका एक भाग नीचे ही रह गया है दोस्तों, उसको मैं निकालने का कोशिश कर रहा हूँ। ये पत्थर जो है दोस्तों यहाँ पे रहता है ऐसे। अब दोस्तों इस रोटर को निकालेंगे, उसके बाद से इसका फॉल्ट समझ में आने लगेगा कि कहाँ से ये फॉल्ट था।
तो दोस्तों मैं इस रोटर को निकाल दिया हूँ। रोटर निकालने के लिए दोस्तों ये ऐसा रहता है, तो ये शाफ्ट बाहर निकला रहता है, तो किसी भी लकड़ी के गुटके पर ऐसे ठोकने पे ये ऊपर तरफ आ जाता है। उसी प्रकार से मैं निकाला हूँ इसको। अब ये शाफ्ट आ गया। अब यहाँ पे बिल्कुल साफ समझ में आ रहा है दोस्तों कि ये पानी क्यों लीकेज कर रहा था। तो जैसा कि ये Water Seal है दोस्तों, ये ये यहाँ पे रहता है। मैं आपको इसके जगह पे बताता हूँ ले चल के। ये दोस्तों ये Water Seal सेम यहीं पे रहता है ऐसे। तो जहाँ पे ये Water Seal रह रहा है वहाँ पे गड्ढा हो गया दोस्तों, आप देख सकते हैं ये शाफ्ट के ऊपर। जैसे शाफ्ट की मोटाई इतनी होनी चाहिए जहाँ जितना साइज का ये है यहाँ, लेकिन आगे जाकर शाफ्ट यहाँ पे बिल्कुल गड्ढा सा बन गया है। ये देखिए कट गया है, घिस गया है। तो इसी कारण नया Water Seal चेंज करने के बावजूद भी पानी चू रहा था। तो दोस्तों इसके लिए हमें इस शाफ्ट के ऊपर वेल्डिंग करके यानी माल रखवाना पड़ेगा, वर्कशॉप में ले जाकर टर्न कराना पड़ेगा। तो यहाँ पे वेल्डिंग करके और वर्कशॉप में ले, ले जाकर इसको टर्न कराना पड़ेगा। जब जाकर ये बिल्कुल प्लेन होगा, जब ही कोई भी Water Seal यहाँ पे काम करेगा। जैसे Water Seal को बिल्कुल टाइट हो रहना चाहिए यहाँ पे, जैसे ये लग रहा है ये बिल्कुल लूज हो रहा है, देखिए ऐसे। तो ये Water Seal बिल्कुल टाइट होना चाहिए ताकि पानी लीकेज ना करे। दोस्तों अभी रात के वक्त मैं इस वीडियो को शूट कर रहा हूँ, तो इस समय सारे वर्कशॉप बंद हो गए होंगे। तो कल दिन में ले जाकर इसको मैं लेथ मशीन पर टर्न कराऊंगा और आपको भी दिखाऊंगा कि कैसे वेल्डिंग होता है और कैसे टर्न होता है।
तो देखिए दोस्तों, रोटर के शाफ्ट पे टाँका लगाया जा रहा है क्योंकि वेल्डिंग की पकड़ अच्छी तरह से हो और फिर इसके बाद से वेल्डिंग होगा। तो देखिए दोस्तों, इसके रोटर के शाफ्ट के ऊपर चारों तरफ से बहुत अच्छी तरह से वेल्डिंग हो गया है। देख लीजिए आप, कहीं भी जगह खाली नहीं है। वेल्डिंग बिल्कुल बिल्कुल प्लेन होना चाहिए, चारों तरफ होना चाहिए। और फिर वेल्डिंग होने के बाद से इसको लेथ मशीन पे टर्न किया जाएगा, वो भी, भी Water Seal के साइज में। तो दोस्तों इसमें बारह एम एम की Water Seal लगा हुआ है, तो बारह एम एम की Water Seal के साइज में इसको टर्न किया जा रहा है, जो कि आप देख सकते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पे टर्न हो गया है बहुत अच्छी तरह से वेल्डिंग करके, जैसा कि आपने देखा। अब इसको मैं फिट करूंगा दोस्तों। देखिए कितना सॉफ्ट हो गया है, कहीं भी कोई गड्ढा नहीं है इस पर। जहाँ पे Water Seal रहेगा वहाँ पे कोई भी गड्ढा नहीं। और ये पुराना वाला Water Seal इसमें टाइट भी जा रहा है, देखिए ये बिल्कुल टाइट जा रहा है। ये ये रबड़ इस जो इसका है टाइट जा रहा है।
तो दोस्तों आइए इसको अब फिट करते हैं। सबसे पहले हम इसको बॉडी के साथ फिट करेंगे। इसका बॉडी ये है, इस साइड वाला, जिस जो बेयरिंग यहाँ पे था, इस बेयरिंग को मैं पहले से यहाँ लगा रखा हूँ। अब इसको यहाँ हम लगाएंगे इसमें। तो इसको लगाने से पहले Water Seal का एक भाग इसमें लगाना बहुत ही ज़रूरी होता है इस गड्ढे में। जैसे इस पुराने वाले Water Seal में दो भाग निकला हुआ था, एक भाग ये वाला तो ये इस सॉफ्ट में था और ये दूसरा जो भाग है ये इसके अंदर था ऐसे। अब हम इस पुराने वाले Water Seal को नहीं लगाएंगे, लगाना भी नहीं चाहिए दोस्तों। कभी भी एक बार Water Seal निकल जाता है तो उसके जगह पे दूसरा नया Water Seal ही डालना चाहिए। ये मार्केट में तीस रुपये से लेकर पचास रुपये के बीच पड़ेगा। ये थोड़ा सा ग्रीस की आवश्यकता पड़ेगा। ये ग्रीस है, इस ग्रीस को हम पहले ही Water Seal के जगह पे लगा लेंगे ये थोड़ा बहुत, ताकि Water Seal बहुत ही आसानी से जाकर उसमें बैठ जाए। तो ये Water Seal बहुत ही आराम से जाकर उसमें बैठ जाएगा, जैसा कि यह बैठ रहा है जाकर, देखिए। अब आइए इस शाफ्ट को बेयरिंग के साथ लगाया जाए। इसके पहले एक, एक वाशर है दोस्तों, ये, ये वाशर यहाँ रहता है, यहाँ पे रहता है। ये वाशर इसलिए लगाया जाता है दोस्तों कि कभी भी Water Seal leakage कर जाए और पानी चूने लगे तो पानी को बेयरिंग के पास तक नहीं आने देता है वाशर, यही नीचे से ही गिरा देता है, इस बेयरिंग के पास तक नहीं आता है, इसीलिए वाशर ये लगता है। तो बेयरिंग अपनी जगह पे बिल्कुल बैठ गया है अच्छी तरह से, साफ्ट भी बैठ गया है बेयरिंग में जाकर। अब दोस्तों Water Seal का ये दूसरा वाला भाग लगेगा। ये जो शाफ्ट है इसके अंदर थोड़ा सा ग्रीसिंग किया जाता है ये, ताकि Water Seal अंदर आसानी से चला जाए। अब Water Seal को ऐसे लगाएंगे दोस्तों, कभी भी Water Seal का जो ये भाग है जिसमें पत्थर रहता है और अंदर वाले भाग में जो वाइट कलर का पत्थर दिख रहा है, ये दोनों पत्थर आपस में टच करे। ये प्लास्टिक वाले भाग को ऊपर रखा जाता है, जो पीवीसी वाले भाग है रबड़ का, इसको कभी भी ऊपर रखा जाता है। दोस्तों Water Seal अपने जगह पे बैठ चुका है, जा चुका है। अब इसके ऊपर से एक लॉक लगाया जाता है ताकि Water Seal बाहर की तरफ न आए। अब इसके ऊपर से हम इम्पेलर लगाएंगे। तो दोस्तों इम्पेलर को अपने जगह पे बैठाकर इसको थोड़ा बहुत नचा कर देख लेना चाहिए कि इम्पेलर बिल्कुल टच तो नहीं कर रहा है, बिल्कुल फ्री घूम रहा है कि नहीं। तो ये इम्पेलर बिल्कुल फ्री घूम रहा है, बिल्कुल टच नहीं कर रहा है।
प्रकार से रहेगा।
तो दोस्तों इस मोटर को मैं बॉडी के साथ बिल्कुल फिट कर लिया हूँ। अब इसके पंप में थोड़ा पानी डालकर चेक करूँगा कि पानी तो नहीं चू रहा है। तो आइए इसके पंप में थोड़ा पानी डालते हैं और इसके पंप को भर देते हैं। तो दोस्तों हम यहाँ से पानी डाल रहे हैं। देखिए दोस्तों यहाँ से दिखाई दे रहा है पानी भर रहा है धीरे धीरे। अब पानी भर भी चुका है।
आप देख सकते हैं पंप पानी से पूरा भरा हुआ है, लेकिन पानी यहाँ से नहीं चुरा है। इसका मतलब ये हुआ कि इसका प्रॉब्लम जो था वो बिल्कुल ठीक हो गया, बिल्कुल पानी नहीं चुरा है इसमें, अब कभी भी चुएगा भी नहीं, इसकी लाइफ बढ़ गई और बहुत अच्छी तरह से काम करेगा। तो दोस्तों अगर आपके मोटर में भी ऐसा कुछ प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, Water Seal बदलने के बाद भी पानी चू रहा है, तो आप इस प्रकार से ठीक कर सकते हैं जिस प्रकार से मैंने बताया और दिखाया। तो वीडियो देखने के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद, और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और मेरे चैनल में अगर नए हो तो इसे सब्सक्राइब करके साइड का बेल आइकन भी दबाइए और ऑल ऑप्शन को भी ओके कीजिए ताकि नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।